दोस्तों, कई बार कौवे दूसरे पक्षियों का खाना भी उनसे झपटा मारकर चुरा लेते हैं। कौवे दूसरे पक्षियों के अंडे भी चुराते हैं। कौवे को यदि सिखाया जाए तो वो एक से सात तक गिनना भी सीख लेते हैं। कौवे कई बार इंसानों पर भी हमला कर देते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि कौवे भी ट्रैफिक लाइट को समझ सकते हैं। कई लोग मानते हैं कि यदि उन्हें सपने में kavva दिखे तो वो बुरा संकेत है। दोस्तों, कुछ लोग कौवे की पूजा करते हैं जबकि वो जानते हैं कि ये सिर्फ एक पक्षी है। अक्सर देखा गया है कि कौवे वो उपकरण बना लेते हैं जो उनके फायदे का हो। इंसान और कौवे के दिमाग की संरचना मिलती है। दुनिया का सबसे छोटा kavva जिसका वजन 40 ग्राम था, मैक्सिको में पाया गया था। कौवस कौवे का वैज्ञानिक नाम है। कौवे के ग्रुप को मडा बोलते हैं। जब एक kavva मरने वाला होता है तो बाकी दूसरे कौवे मिलकर उस जल्दी मार देते हैं। उल्लू और kavva आपस में बहुत नफरत करते हैं, एक दूसरे को देखने पर ये हमला कर देते हैं। कुछ कौवे देखरेख में रखे रहने पर तीस साल तक जीवित भी रह सकते हैं। kavva आसानी से हार मान लेने वाला पक्षी नहीं है। एक बार में kavva चार अंडे देता है। कौवे अपने शिकारी से इकट्ठे होकर लड़ते हैं जिससे कि वो उसे दूर कर देते हैं। अक्सर कौवे रास्ते पर पड़े कचरे और मरे हुए जानवर को साफ कर देते हैं। दोस्तों, अजीब बात है कि स्वीडन देश में कौवे को मर चुके लोगों की आत्मा माना जाता है, जबकि उनकी आत्मा दोबारा हमेशा के लिए जिंदा करने के लिए वहीं पर होती है जहां उनके शरीर की कुना की हड्डी हो। धरती पर कौवे की चालीस प्रजातियां मौजूद है। कौवे की प्रजाति के अनुसार उसका आकार भी अलग अलग होता है। आपको बता दें कि अंटार्कटिका देश को छोड़कर कौवे पृथ्वी पर हर जगह पाए जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि यदि कौवे को सिखाया जाए तो वो वेंडिंग मशीन में सिक्के डालकर खाने का सामान निकाल लेते हैं। इसके अलावा कौवे निडर पक्षी होते हैं, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये अपने से नौ गुना अधिक वजन वाले बाज का पीछा करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि पालतू काला कौवे तोते से बेहतर बात कर सकते हैं। कुछ कौवे 100 शब्द और 50 पूर्ण वाक्य तक सीख जाते हैं। दूसरे जानवरों और चिड़िया की आवाज़ों, कार इंजन और टॉयलेट फ्लश की आवाज़ की मिमिक्री भी कौवे कर सकते हैं। kavva एक बहुत ही समझदार और चतुर पक्षी होता है। एक कौवे का जीवन काल लगभग 18 से 20 साल तक का होता है। एक साधारण कौवे का वजन 40 ग्राम से 1.5 किलोग्राम हो सकता है। इंसानों की तरह कौवे भी चेहरे याद रख सकते हैं। ज्यादातर कौवे को समूह, ग्रुप में रहना पसंद होता है। नर kavva हमेशा मादा कौवे के साथ रहता है। पेड़ों की शाखाओं पर घोंसला बनाकर कौवे रहते हैं। कौवे को सफाई का काम सीखा के नीदरलैंड में उनसे काम करवाया जाता है। कुछ लोग कौवे को शुभ मानते हैं तो कुछ लोग इसे अशुभ मानते हैं। भारत में kavva अलग अलग धार्मिक बातों तथा प्रथाओं से जुड़े हैं। दोस्तों, क्या तुम नहीं सोचते कि अल्लाह पाक ने कौवे से लाखों गुना ज्यादा समझदार हम इंसानों को बनाया है? फिर भी कुछ लोग उस रब अल्लाह को छोड़कर पत्थर की बनी मूर्ति, अल्लाह के बनाए हुए सूरज, चांद, आग, पानी, पेड़ और भी कई चीजों को पूजते हैं।